हेलो दोस्तो नमस्कार इंडियन रेल मुसाफिट चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की जो ट्रेन जानकरी है वो है गोंती सागर एक्सप्रेस के बारे में यह जो ट्रेन है लखनव से चन्नई सेंट्रल तक चलती है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबाए आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी में तो ये लखनव कानपूर बपाल बलहर शा विजय वाड़ा होते हुए ये चन्नई सेंट्रल तामी लड़ो में जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त करती है इसके तकरीबन 47 स्टेशन्स हैं अगर हम बात करें लखनव जंचन चन्नई सेंट्रल गोंती सागर एक्स्प्रेस के ट्रेन नंबर के बारे में तो इसका ट्रेन नंबर जो है 16.09 में और ये 42 गेंटे में अपनी जर्नी जो है कवर करती है और इसके तकरीबन 47 स्टेशन्स है चन्नाई सेंट्रल के लिए रवाना होती है अगर हम बात करें इसके टिकेट किराय के बारे में तो इसमें वैसे सेकेंड डेसी थर्ड डेसी स्लिपर क्लास और जनर क्लास के दिब्बे हैं मैं जो अभी आपको टिकेट किराया बताऊंगा वो गोमती सागर एक्सप्रेस का इसके लावा इसमें पैंट्रिकार भी शामिल है जहां से आपको ट्रेन के अंदर ही फूड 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 के लिए आपको एक्स्टा चार्जिस पे करने होते हैं टिकेट के लावा भी तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं लखनवु जंक्शन से चन्नई सेंट्रल तक चलने वाली गोमती एक्सप्रेस के टाइम टेबल के बारे में और जालनेते इसके कौन कौन से स्टेशन आते हैं दोस्तो यह जो ट्रेन है लखनवु जंक्शन से हर सोमबार और मंगलबार को शाम के चार बच के बीस मिनट पे रवाना होती है चन्नई सेंट्रल के लिए और इसके तकरीबन 47 स्टेशन हैं दूसरा जो स्टेशन आता है वो है कानपूर सेंट्रल यहां पर यह ट्रेन जो है शाम के 7 बच के 5 बच के 45 मिनट पे पहुंचती है और 6 बच के 5 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है उसका यहां पर 10 मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह और आई स्टेशन में पहुंचती है शाम के 7 बच के 34 मिनट पे और 5 मिनट पाद वहां से रवाना हो जाती है और 180 क स्ट्राप है उसके बाद यह ट्रेंञ जो है लिलीदपूर जंक्शन में पहुंचती है राद के 11 बचके 12 मिनट पे कि आतरा जो है यह तो चुटी है उसके बाद यह इतार सी जंक्शन में पहुंचती है कि सुबह के पांच बचके 25 मिनट पर 5 बचके 30 मिनट वा के रवाना हो जाती है स्का यहां पर 5 पेतुल स्टेशन में पहुंचती है, सुबह 7.16 मिनट पे और 7.18 मिनट पे वहां से रवायना हो जाती है, इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है, उसके बाद गोमती सागरा एक्सप्रेज जो है वो अमला जंक्शन में पहुंचती है, सुबह 7.44 मिनट पे और 7.46 मिनट पे व आपर कर चुकी होती है उसके बाद ये ट्रेंज हुआ पदूरणा श्रेश में पहूंचती है पंदूर ना स्टेश में ट्रेंज हुआ सुबार बचते 빨리 नरो कर दो till शी STAR एशाच मिनिट आप और नाटपूर जेंशन में पहुंचती हैENS थैसा यहां पर dos का स्टॉप है, उसके बाद ये ट्रेज शेवा ग्राम स्ट्वू में पहुंचती हैसे यह घारा बज के संतालैस मिनिट की पहुंचती हैए और eh 48 रिमिटर की जनि जो है लक्टनयू से यहां तक कभड़ कर के लिए उसके बाद यह रहा स्थेशन वाना हो जाती है उसके बाद यह रहा सो बच्क चोका मिनटकर की जनी यह ओए यह यह कवर कर चुका अकुछ जंक्षन में पहुंचती है दोपहर के 1 बच के 4 मिनद पे और 1 बच के 6 मिनद पे वहां से रभायना हो जाती है और 1135 किलोमेटर की यात्रा यह cover कर चुकी होती है उसके बाद गोमति सागर एक्सपर जो है वो चंद्रपुर स्टेशन में पहुंचती है दोपहर के 1.36 मिनट पे और 1.36 मिनट पे वहां से रभाइना हो जाती है इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेंश बलहर शाहा-जंग्शन में पहुंआ जो है महराश्ड का आखरी स्रेशन है यहाँ पर यह ट्रेंश जो है दोपहर के दो बच के तीस मिनट पे पहुंचती है और दो बच के चालिस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज जो है शरीपुर कागस नगर तिलंगाना में पहुंचती है दोपहर के 3.40 मिनट के करीब और 3.41 मिनट पे वहां से रवायना हो जाती है इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज जो है बेलम पली स्टेशन में पहुंचती है बेलम पली स्टेशन में ये ट्रेंज जो है शाम के 4.9 मिनट पे पहुंचती है और 4.10 मिनट पे वहां से रवायना हो जाती है इसका यहां पर 1 मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेन जो है रामा गुंडम स्टेशन में पहुंचती है शाम के चार बच के 36 मिनट पे और चार बच के 37 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेन पेडम पली स्टेशन में पहुंचती है शाम के चार बच के 50 मिनट पे और चार बच के 51 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर एक मिनट का स्टॉप है और 142 किलोश्टी की जरनी कवर कर चुकी है तो येसका बाद जीमिकुंटा में है साथ बच के पाँच मिनट पे पहुंचती है और एक मिनट बाद वहां से रवाना हो जाती है वरंगल मां ये ट्रेन गे श्याम के 6 बच के 38 मिनट पे स्के बाद के साखर आइप्ड पर वहां से रभाना हो जाती है इसका यहांपर इस के बाद यह ट्रेन और महभूबा बाव स्टेश्चिंवह स्याम के इसका यीच वह ऋनीनिस मिनट पर यह इनस वहें पर यहां से पांझ होजशन उसके बाद यह train जो है दुरोणा कल जंक्शन में पहुंचती है राद के आठ बजे कि रिव और राट बज के एक मिनट पे वहाँ से रवाँना हो जाती है इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज जो है इरूप पहले इंस्टेशन में पहुंचती है रात के 9 बच के 15 मिनट पे और 9 बच के 16 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज जो है विजय बाड़ा जंक्शन में पहुंचती है रात के बारा बज़ के चालिस मिनट पे और एक बज़े वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर बीस मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज वहे नियूगंटूर में पहुंचती है रात के 1.15 मिनट पर एक बच के 57 मिनट पर वहां से रवाना हो जाती है, इसका यहांपर दो मिनट का स्काइब है उसके बाद ये ट्रेंज है नीडू बोरोलू स्टेशन में पहुंचती है तीन बच के 23 मिनट पे रात को और तीन बच के 24 मिनट पे वह से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद ये ट्रेंज भापटरला स्टेश में पहुंचती है सुब़ 3.56 मिनट पे और 3.57 मिनट पे वहां से रवाणा हो जाती है इसका यहां पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद ही ट्रेन जो है गोमति सागर एक्षप्रेज आप और उन गोल स्टेश में पहुंचती है सुबह चार बज़के 41 मिनट पे और चार बज़के 42 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद लखनव जंक्शन चन्नेज सेंटरल गोमती सांगर एक्सपर जो है वो सिंगराया कॉंडा स्टेशन में पहुंचती है बीरा गुंटा स्टेशन में पहुंचती है पांच बज़के 43 मिनट पे और पांच बज़के 44 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेंज जो है नलोर स्टेशन में पहुंचती है सुबह 7 बज़ के 28 मिनट पे और 7 बज़ के 30 मिनट पे वहां से रभाना हो जाती है स्काई यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है उसके बाद यह ट्रेन जो है नाइडू पेटा स्टेशन में पहुंचती है जो कि इसका सेकलना स्टेशन नहीं यहाँ पर यह सुब 8 बच के 18 मिनट पे पहुंचती है और 8 बच के 20 मिनट पे वहाँ से रभायना हो जाती है इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है उसके बाद लखनव जंक्शन चन्नाई सेंटरल गोमती सागर एक्सप्राइज वो अपन स्टॉप होती है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को रीगार्डिंग लाइक जलू करते हैं और शेयर जरू करते हैं ताकि इनिफ्रमेशन भागों तक भी पहुंच ठीjan आगर आप चाहते हैं कि आपक का अपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन जरूर दुमाएं ताकि आपको लेटर्स वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्ते